गुड मॉनिंग सुडेंट्स आज अपने नेक्स्ट टोपिक स्टड़ी करेंगे और वो है इलेक्ट्रोनिक विन्यास अच्छा इलेक्ट्रोनिक विन्यास जो टोपिक है उसमें अपने जो नियम अपने पहले पढ़ चुके हैं कौन-कौन से नियम अपने तीन नियम पढ़ अगर आपको ध्यान है तो लास्ट लेक्चर के अंदर सबसे पहले पढ़ा था अपनों ने ओफ बो सिद्धान्त उसके बाद पढ़ा पावली का अपवर्जन नियम फिर पढ़ा हुंड की अधिक्तम बहुलकता का नियम तो वो जो नियम थे वो कख्षकों में इलेक्टून विद्यास यह उन Chelsea के बाद में एक टॉपिक आपने और कॉंटम संख्याकरने के बाद में फिर वो टॉपिक वो करेंगे पिर तो देखो अपने स्टार्ट करते हैं electronic विन्यास, इसको मैं short में लिखूंगा और मैं ऐसे लिखूंगा, electronic विन्यास, अब electronic विन्यास जो होता है, उसमें देखो आपको क्या करना होगा, electronic विन्यास सबसे पहले अपने को पता होना चाहिए कि electronic विन्यास होता क्या है, देखो, electronic विन्यास, electronों का वित्रण नियम है, इलेक्ट्रोनों का वित्रण नियम है वित्रण नियम का मतलब यह होता है कि कौन से ततो में अगर अपने किसी भी ततो की बात करें तो उसका जो कोई भी कक्षक होगा उसमें कितने इलेक्ट्रोन आएंगे कैसे आएंगे कौन से कक्षक में कितने electron आएंगे इस पर आधारीत है तो इसे परदर्शित करने के लिए दो टाइप से अपने इसे परदर्शित कर सकते हैं एक तो परदर्शित कर सकते हैं संकेत के रूप में संकेत कैसे जैसे आपको ये पता है कि भई S कक्षक जो होता है उसमें कितने इलेक्ट्रोन आएंगे या P में कितने इलेक्ट्रोन आएंगे या D में कितने इलेक्ट्रोन आएंगे या F में कितने इलेक्ट्रोन आएंगे तो इसके S, P, D, F अपने ऐसे एक अक्षक लिखेंगे और उसके उपर आपने क्या लगा देंगे जैसे यहाँ पर मैंने लगा दिया X, Y, Z और A यह जो मैंने लिखें हैं उपर यह आप यह मानो यह होंगी इलेक्ट्रोन की संख्या क्या होगी इलेक्ट्रोन की संख्या तो एक तो इलेक्ट्रोनिक विण्याद दर्शाने के लिए एक तो संकेत नियम है या संकेत के रूप में दर्शार सकते हैं और वो कैसे S, P, D, F में कैसे कैसे इलेक्ट्रोन आएंगे गितने कितने और उनकी जो संख्या होगी उनको जैसे x y z a जो भी है वो मानिगी बाते हैं यह तो कक्षक है आपको बता है आप लोगों ने पढ़ लिए x y z a यह मैंने बात कुछ मान ली है तो यह क्या होती है इलेक्ट्रोणों की संख्या उसके बाद second जो है वो होता है इसका कक्षक R1 कक्षक R1 कैसे दर्शाएंगे कक्षक R1 होता है कक्षक R1 कैसे दर्शाएंगे ये भी अपने कल discuss कर चुके हैं जैसे जो S कक्षक होता है इसका R1 दिखाने के लिए मेरे को एक ऐसे circle बनाना होगा और उसके बाद में P जो है इसका कक्षक आरेक दर्शाने के लिए मेरे को 3 कोलम बनाने होंगे D जो है इसका कक्षक आरेक दर्शाने के लिए मेरे को कितने कोलम बनाने होंगे आपको पता है 1, 2, 3, 4 और 5 और F जो है उसका कक्षक आरेक दर्शाने के लिए अपने को कितने कोलम बनाने होंगे साथ कोलम बनाने होंगे ठीक है और अब इनमे इलेक्ट्रोन कहां बरेंगे अब इनमे इलेक्ट्रोन ऐसे बरेंगे अपने और आपको ये पता है कि इनमे इलेक्ट्रोन कैसे बरे जाएंगे पूरे नियम के अनुसार अपने इलेक्ट्रोन बरेंगे यहां पर भी ऐसे बरेंगे ऐसे इलेक्ट्रोन बरे जाएंगे और यह जो मैंने वीच में जो एरो लगाए हैं यह क्या है इलेक्ट्रोनों की संक्या लिख लेते हैं अपने यह जो मैंने राउंड करके जिनको बनाया है यह क्या है इलेक्ट्रोनों की संक्या तो अगर अपने जो तरीका है वो यह रहता है कि कक्षक आरेक कक्षक आरेक S, P, D और F जो होता है उसके लिए अपने को ऐसे अपने इनको दर्शा सकते हैं ठीक है तो अब देखो अब एक बार अपने इलेक्ट्रोनिक विन्या स्टार्ट करने से पहले अपने को जो आपने ओफ वो सिधान्त पड़ा था एक बार उसको दुबारा से रिवाइज कर लेते हैं और उसको वो चाहिए अपने उसके इसाब से अपने इलेक्ट्रोन फिल करेंगे आपको जहान है तो देखो आपने ऐसे बनाया था ओपो सिधान्त 1S, 2S, 2P, 3S, 3P, 3D, 4S, 4P, 4D, 4F, 5S, 5P, 5D, 5F इतने ही बनाएंगे एक बार अपने पूरा नहीं बना रहे आप लोगों ने बना लिया होगा अब ये मैं इसलिए यहां पर इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि अब अपने सभी ततों का अपने कोशिश करेंगे कि अधिक्तम ततों का अपने इलेक्ट्रोनिक विन्यास बन ला दिया था और जो जो रस्ते में आया वो कक्षक अपनोंने लिख लिया बस इतने बना लेंगे इतना बहुत होगा खीक है तो देखो सबसे पहले क्या आता है 1S फिर क्या आता है 2P के के बाद में 3S 3P के बाद में 3S के बाद में 3S के बाद में 3P फिर 4S फिर 3D और 3D के बाद में 4P 4P के बाद में 5S कितने भी आप electronic विन्यास यहां तक complete कर लेना आप इसको अपने एक बार यहां इतने से डिसकस करेंगे इस टोपिक को अब इसको वापिस हटा भी दो अब इसकी जरूरत नहीं है अपने को अब देखो आपने क्या करना है अब स्टार्ट होता है अपना ओरिजिनल टोपिक electronic विन्यास किसी भी तत्व में कितने electron होते हैं और उनको कख्षकों में कैसे बरते हैं इसके लिए अपने को electronic विन्यास से स्टार्ट करता हूं मैं सबसे फस्ट तत्व कोनसा आता है hydrogen होता है तो देखो hydrogen जो है आपको यह भी बताया गया है कि किसी भी तत्व का होता है क्या होता है पर करमांग जो होता है वही क्या होता है उस जितना परमानउ-क्रमांग होगा वह Amanda की संख्या होती है या आपको पताव नची किस तत्व का जितना परमायु-क्रमांग होगा उसमें उतने ही electron उपस्तित होते हैं तो अब देखो अपने start करने जा रहे हैं इसको दुबारे से hydrogen में अपने यहां पे लिख लेते हैं electron कितने होते हैं यहां पे लिख लेते हैं अपने electron की संख्या और फिर यहां पर अपने लिखेंगे एक table बना लेते हैं अपने हैं ना table से ठीक रेगा electron की संख्या यहां पर electron की संख्या और फिर बना लेंगे अपने electronic विन्यास ऐसे table बना लेना आप लोग electronic विन्यास इसको एक बार यहां से बंद मत करना क्योंग इलेक्ट्रोनिक विन्यास आगे लंबा जाएगा यह लास्ट वाला कोलम थोड़ा बड़ा रखना सबसे पहले यह है परमानू कौन सा होता है सबसे पहले स्टार्ट करते हैं यह करम याद रखना आपने याद होता है बहुत अच्छी बात है नहीं याद होता तो अपनोंने जैसे बनाया था वैसे ओर्डर से आप उस चार्ट से आप बना लेना तो फिर मैंने लिखा 1S क्या लिखा 1S इलेक्ट्रोन कितने हैं एक अपने संकेत वाले रूप में दर्शा रहे हैं इसको तो 1S में कितने इलेक्ट्रोन आगे एक और अधिक्तम इलेक्ट्रोन कितने आते हैं S में अधिक्तम इलेक्ट्रोन 2 आते हैं P में अधिक्तम इलेक्ट्रोन 6 आते हैं और D में अधिक्तम इलेक्ट्रोन 10 आते हैं और F में अधिक्तम इलेक्ट्रोन कितने आते हैं 14 आते हैं आगे देखो उसके बाद दूसरा तता होता है H E H E जो उसका परमानुकरमांग है वही उतने ही उसमें क्या होते हैं इलेक्ट्रोन की संख्या होती है तो देखो इलेक्ट्रोन की संख्या होती है जितना परमानुकर्मांग होगा जिसका उतना है उसमें क्या होगा इलेक्ट्रोन की संख्या तो अब 1S कक्षक यही चल रहा है पहले इसको पूरा करेंगे 1S में कितने आगे? 2 अब आगे वाला जो अपने तत्तों लिखेंगे कौन सा तत्तों? ह, ह, ए, ल, आ, हाइडोजन, हेलियम, लीथियम लीथियम में इलेक्ट्रोन कितने होते है? 3 कितने इलेक्ट्रोन होते है? स्वरी 3 तो देखो यह कोष्ट कक्षक जो है वो पूरा बर गया अब अपने आगे वाल इलेक्ट्रोन किसमें बरेंगे? इसमें बरेंगे continue बरना है कैसे बरेंगे? 1 as 2 और 2 as 1 अब यह इलेक्ट्रोन है यह इलेक्ट्रोन यह रा 2 इलेक्ट्रोन यह रे यहाँ पर कितने है? 3 तो 2 और 1 कितने होगे? 3 होगे ऐसे बरेंगे अपने इलेक्ट्रॉन और एक्जामपल करेंगे अपने काफ़ी सार एक्जामपल करेंगे तो आपकी सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी आगे वाल अत्त होता है बीए इलेक्ट्रोन किसंख्या चार होता है उसमें मैं साथा दो इलक्टोन आएंगे च्जादा से ज्यादा डी मैं में इसाथ टास इlingt आएंगे एफ में मैं स सवेवथा इलेक्टोन आएंगे यह आपको याद होना छाइए ठीक है और मैंने आपको यह बात बोली है लास्ट के कितने आते हैं दो इस एस में भी दो आगे इसमें भी कितने आगे दो आगे अब अपने क्या करेंगे अग्ये वाला इलेक्ट्रोन ये एस पूरा भर गया अग्ये वाला इलेक्ट्रोन किसमें बरेंगे पी में बरेंगे तो देखो पांच नंबर बी इसमें कितनी इलेक्ट्रोन हो जाएंगे इलेक्ट्रोनों की संग क्या है पांच अब अपने क्या करेंगे 1s2 2s2 अब देखो 1s2 2s2 आगे वाला काक्षा कौन सा होता है 2p क्या होता है 2p 2p में कितने बरेंगे 1 तो देखो 2-2-4 औरे कितने होगे 5 इलेक्ट्रोन होगे उसके बाद बात करते हैं अपने कार्बन 6 इलेक्ट्रोन कैसे बरेंगे 1s2 2s2 2p 2 अब देखो ये वाला चल रहा है 2p चल रहा है अपने 3s में तब तक नहीं जाएंगे ज्यान से सुनो बात 3s में तब तक नहीं जाएंगे जब तक क्या है कि जो 2p है वो पूरा ना भर जाए जब तक 2p पूरा भर जाएगा उसके बाद अपने 3s में जाएंगे तो देखो 2P2, उसके बाद आगे next तत्त होता है, कौन सा होता है, nitrogen, 7 electron, 1s2, 2s2, 2p3, तो देखो 3, 5 और 2, 7, total electron कितने होगे, 7, यह जो उपर लिख रहा हूँ है, यह electron की संख्या है, और यह भी electron की संख्या ही आपको समझाने के लिए, आगे next तता होता है, oxygen, oxygen में 8 electron, कैसे बरेंगे, 1s2, 2s2, 2p4, कैसे बरेंगे, 2p4, तो इसमें जब तक 6 नहीं हो जाएंगे, देखो, पी में कितने आते हैं, देखता हम 6 electron आते हैं, जब तक पी में 6 electron नहीं हो जाएंगे, तब तक अपने next जो है ककशक उस पर नहीं जाएंगे आगे नो नमबर तता होता है F फ्लोरीन एलेक्ट्रोनिक संक्या सोरी हाँ टोटल एलेक्ट्रोनिक संक्या 9 1s2 2s2 2p5 यह हो गए ठीक है फिर मैं दुबारे से यही सार्णी फिल बना रहा हूँ यहां पर पर्माणू यहां पर इलेक्ट्रोन यहां पर इलेक्ट्रोनिक विन्यास नो दस नमबर ततो कौन सा होता है नियोन नियोन दस नमबर ततो है तो दस एलेक्ट्रोन है दस एलेक्ट्रोनों को कैसे बरेंगे 1s2 2s2 2p6 कितने बर दिया पी के अंदर कितने आगे 6 कंटेनू चल रहा देखो पी 1, पी 2, पी 3, पी 4, पी 5 और पी 6 अब टोटल इलेक्ट्रोन कितने होगे 2, 4, 6 और 2, 8 और 2, 10 होगे अब 11 नमबर ततो आता है sodium 11 नमबर ततो कौन सा आता है sodium आता है उसमें अपने क्या करेंगे देखो इलेक्ट्रोन कितने है ग्यारा कितने इलेक्ट्रोन है ग्यारा तो ग्यारा इलेक्ट्रोनों को अपने कैसे बरेंगे देखो ग्यारा इलेक्ट्रोनों को बरने के लिए अपने को ये एक अखशक बर दिया ये भी भर दिया 2, P तक बर दिया अब आग्या वाले में जाएगे पी में कितने आगे आने चीए टोटल 6 आते हैं 6 आने के बाद में अपने आगे पहुंचेंगे तो 6 आगे ना complete होगे फिर अपने कहा जाएंगे 3S में यह लिखना आता है ऐसे नहीं कि सिर्फ इसको लिख के छोड़ दो 1s2 2s2 2p6 3s1 ठीक है तो पहले continue एसे नहीं कि एस आया उसमें दो इलेक्ट्रोन बर दिये continue अपने एक एक बरेंगे उसके बाद बारा नमबर ततों जो होता है कि एमजी कि बारा इलेक्ट्रोन अब जब बारा इलेक्ट्रोन कैसे बरेंगे देखो 1s2 2s2 2p6 3s में एक आ गया पूरा बर दो एस में कितने आते हैं चाहिए एस जो है वो 3s 4s 5s 6s उससे कोई मतलब नहीं होता है एस में हमें साही 2 आएंगे अधिक्तम आगे तेरव अलुमिनियम तेरा इलेक्ट्रोन अब देखो वापिस आओ 1s पूरा बर गया 2 आगे अधिक्तम 2s भी पूरा फिल कर दिया अपनों ने इसमें भी 2 आगे 2p में अधिक्तम कितने आते हैं 6 या पी में अधिक्तम 6 आते हैं तो पूरा बर गया अब अपने चलेंगे आगे अधिक्तम कितने इलेक्ट्रोन आते हैं 2 आते हैं तो यह भी पूरा बर गया अब 3s के बाद में क्या आएगा 3p अब अपने 3p को बरना स्टार्ट करेंगे 1s2 2s2 2p6 3s2 3p तो 1 इलेक्ट्रोन जोड लिया करो ताकि आपको पता चल जाएगा कि इलेक्ट्रोन पूरे हैं य 12 और एक 13 इलेक्ट्रोन की संक्यातो है आगे आपको ततो भी याद करने जब आप ततो याद करोगे सारे सारे मतलब अधिक्तम तभी ये लेक्ट्रोनिक विन्यास हो पाएगा वरना याद नहीं हो पाएगा देखो आगे आता है SI और इसमें 14 इलेक्ट्रोन 14 इलेक्ट्रोन कैसे बनेंगी पी में एक आ गया अब आगे बरते जाओ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p2 इलेक्ट्रोन काउंट कर लो 2 4 और 6 10 और 12 और 12 उसके बाद 15 आ होता है फास्पोरस 15 1s2 2s2 2p6 3s2 3p3 उसके बाद 16 जो है इस सल्फर 16 इलेक्ट्रोन बर्दो 1s2 2s2 2p6 3s2 3p3 आगे सत्रमा क्लोरीन 17 इलेक्ट्रोन 1s2 चेक करो काउंट कर लो सही जा रहे हैं क्या 3 नी 4 आएगा भी यहां पर 1s2 2s2 2p6 3s2 3p5 आपको पता है पी में अधिक्तम कितने आएंगे 6 जब पी में अधिक्तम 3p चल रहा है लास्ट 3p में 6 आजएंगे फिर अपने 4s में जाएंगे आए आर और गन 18 इलेक्ट्रोन बर्दो 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 यह होता है तो अब अपनोंने क्या किया 18 इलेक्ट्रोन अठारा तत्वाँ तक इलेक्ट्रोन अपनोंने भर लिए वो पूरे कर लिए तो वो जो सब नियम जो अपनोंने पढ़े थे पहला कौन सा पढ़ा था पहती दान तो उसमें अपनोंने यह बताए था कि उर्जा का करम है और यह उर्जा का करम इससे बनाया फिर अपने पढ़ा था पाउलिय पौरजन नियम उसने यह बताया था कि एक जो कशक होता है उसमें दिक्तम दो ही एलेक्ट्रोन आते हैं फिर अपनोंने यह पढ़ा बाउलकता का नियम की अधिक्तम बहुलकता में अपने नीये देखा था आ कि उसका जो अर्जका करम सारा कुछ मिला के चेक किया था अब देखो अपने पड़ेंगे तब यह इलिक्ट्रोण क विन्यास हो पाएगा वरुन्हें और रगिक्ता नियम आउख बोसिदान्थ पावली का परजन नियम हुंड के दिखताम बहुलकता का नियम हुंड के दिखताम बहुलकता ने अपने ये बताय था कि पहले एक-एक इलेक्ट्रोन भरा जाएगा और फिर अपने क्या होगा वहां से पेरिंग स्टार्ट होगी पेरिंग मतलब युगमन स्टार्ट होगा अभी आप लोगों को आज एक होंवर्क है और वो यह है कि मुझे आपकी जो रफ कोपी होगी उसमें एक से लेकर तीस तक तत्वों के इलेक्ट्रोनिक विन्यास लिखोगे इलेक्ट्रोनिक विन्यास यह आपने लिखना है जब यह वीडियो देखो तो अपने आप 18 तक मैंने बना दिये ठीक है इस तरीके से बनाओगे और कहां तक जाना है आपने 30 तक जाना है और आप मुझे इस नंबर पर वट्सैप यह जो नंबर आपको दिखाई दे रहा है इस नंबर पर आप मुझे वट्सैप करोगे तब मेरे को लगेगा कि आप लोग पढ़ रहे हो अगर कोई समश्या है तो आप यहां भी पूछ सकते हो इस पर टेक्स्ट करके मैसेज करके खीक है आज के लिए बसी इतना ही नेक्स टोपिक डिसको सकरेंगे